स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल Dhakad Online Study में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम ग्राम विकास अधिकारी सीधी भर्ती परीक्षा 2021 का ये वीडियो है और दोस्तों दिनांक 27/12/2021 के दिन ये एग्ज़ाम हुआ था और सेकंड शिफ्ट यानी कि इवनिंग की शिफ्ट का ये पेपर है। चार कुल शिफ्ट में पेपर हुए थे, उसमें से दूसरी शिफ्ट का ये पेपर है जो 27 तारीख के दिन शाम को हुआ था। दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपको इस पेपर का ऑफिशियल आंसर की जो RSMSSB के द्वारा जारी की गई है उसी के द्वारा दोस्तों पेपर का सॉल्यूशन करवाया जाएगा। साथ के साथ में केवल जो भी क्वेश्चन है उसके आंसर बताए जाएंगे। आपको यहाँ पर रीजनिंग मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व नहीं करवाए जाएंगे, क्योंकि दोस्तों रीजनिंग मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करवाएंगे तो पेपर बहुत ही बड़ा हो जाएगा। इसके लिए हमने रीजनिंग के लिए और मैथ्स के लिए दोस्तों अलग से हम वीडियो बना रखे हैं, आप प्ले लिस्ट में जाके उनका सॉल्यूशन जो है देख सकते हैं। इसमें केवल हम आंसर आपको बताएंगे कौन से क्वेश्चन का कौन सा वाला आंसर राइट है। उसके बाद दोस्तों अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दे ताकि वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। साथ के साथ में और अधिक वीडियो देखने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है इस 2021 के जो gram sevak pre exam के जो पेपर हुए थे उनकी playlist वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से जो है और अधिक पेपर देख सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सूची फर्स्ट का सूची सेकंड से मिलान कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का उपयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। तो पहले प्रश्न का जो है राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो सी ऑप्शन यानी कि फर्स्ट का बी हो जाएगा, सेकंड का सी हो जाएगा, थर्ड का डी और फोर्थ का ए हो जाएगा। बस ये आपको ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। तीसरे का लू जो है उत्तरी भारत में बहती है, ये तीसरे का डी आपको देखना था, तीसरे का डी इधर मिल रहा है। उसके बाद दोस्तों दूसरे क्वेश्चन की बात करें, किस मुगल सम्राट के शासनकाल में मयूर सिंहासन का निर्माण किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी शाहजहां जो है इसका राइट आंसर है। तीसरे प्रश्न की बात करें कि अधोलिखित में से कौन सा स्थान विद्रोही नेता युग्म सुमेलित नहीं है? तो तीसरे का right answer option number D हो जाएगा, कानपुर है बेगम हजरत महल जो है गलत है। चौथे का बात करें तो बेगम रसिया कौन से क्षेत्र का लोक नृत्य है? तो इसका right answer option number D Alwar Bharatpur हो जाएगा। पांचवा है राव जैतसी छंद के रचयिता कौन है? तो इसका right answer option number A Bittu Suja जो है राइट आंसर हो जाएगा। छठे प्रश्न की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा कृषि जलवायु खंड जो है क्षेत्रफलानुसार राजस्थान में सबसे बड़ा है? तो छठे का answer option number D one C हो जाएगा। सातवां है विश्व प्रसिद्ध ओल्ड फेथफुल गीजर अवस्थित है, तो सातवें का right answer option number C संयुक्त राज्य अमेरिका हो जाएगा। आठवां है टोक्यो पैरालंपिक्स 2021 में अवनी लखेरा ने किस प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता? तो शूटिंग इसका राइट आंसर हो जाएगा। नौवे की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य जिले सही सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन नंबर बी बंद बरेठा जो है भरतपुर में है, अलवर गलत दे रखा है, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। उसके बाद दसवें प्रश्न अगर देखें तो इसमें दे रखा है कि सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान कीजिए। यहाँ पर कुछ झील या बांध दे रखे हैं और साथ में जिला दे रखा है, तो जिसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। फर्स्ट का थर्ड हो जाएगा। तालाब शाही धौलपुर के अंदर है, दूसरे का चौथा गेप सागर जो है डूंगरपुर में है, तीसरे का दूसरा कडाना जो है बांसवाड़ा में और हेमावास जो है पाली में है। बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें तो इसमें दे रखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा नस्ल पशुधन सही सुमेलित नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लोही जो है भैंस की नस्ल नहीं है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इलेवन ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन की बात करें तो राजस्थान में कौन से राजस्थान में किसानों हेतु कृषि में आसानी के लिए कृषक कल्याण कोष का गठन किया गया था, तो इसका राइट आंसर 16 दिसंबर 2019 इसका राइट आंसर है। तेरहवां प्रश्न, स्वस्थ धरा खेत हरा का नारा किस किसके अंदर आता है, तो ये मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना के अंदर आता है। बी ऑप्शन यहाँ राइट हो जाएगा। डामोर जनजाति अधिकतर पाई जाती है, तो डामोर जनजाति डूंगरपुर और बांसवाड़ा में पाई जाती है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। रतवई लोक नृत्य संबंधित है, तो इसका आंसर बी यानी मेवात क्षेत्र राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात करें तो कौन से लोक देवता ऊँटों के देवता के रूप में जाने जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी पाबूजी ऊँटों के देवता के रूप में जाने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात करें, नारियों द्वारा शिकार करते हुए चित्रण किस चित्र कला शैली की विशेषता है, तो इसका right answer option number C Kota शैली हो जाएगा। अठारहवा है, अधोलिखित में से कौन सा आभूषण गले में नहीं पहना जाता है, तो इसका right answer option number B आंवला हो जाएगा। आंवला जो है गले में नहीं पहना जाता है। उसके बाद उन्नीसवां जो प्रश्न है, वर्ष 2020-21 के लिए सिविल सेवा के क्षेत्र में पद्म भूषण पुरस्कार प्रदान किया गया था, तो इसका right answer option number D Nripendra Mishra जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। बीसवां प्रश्न जो है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है और उपयोग कर सही उत्तर का चयन करना है, तो बीसवें का right answer option number A हो जाएगा। फर्स्ट का सी अमर कोश जो है अमर सिंह है और काव्य मीमांसा जो है राजशेखर है डी। तीसरे का बृहत कथा जो है गुड़ा गुणा गड्डी है और चौथे का ए स्वप्नवासदत्तम जो है वो भास है। फर्स्ट आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। इक्कीसवां प्रश्न है, रिंद रोही किसकी रचना है? रिंद रोही जो है वो अपने अर्जुन देवचारण की रचना है। डी ऑप्शन यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाईसवें प्रश्न की बात करें, राजपूत पेंटिंग शीर्षक से 1916 ईस्वी में किसने पुस्तक लिखी थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आनंद कुमार स्वामी के द्वारा लिखी गई थी। ये ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तेईसवां प्रश्न है कि पाल किसे कहते हैं, तो पाल जो है वो भीलों की बस्ती को पाल कहा जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चौबीसवां प्रश्न है, संस्थान जो फाइव जी आई तकनीक को विकसित करने का समूह का हिस्सा नहीं था, तो इसका right answer option number B IIT Mumbai जो है राइट आंसर हो जाएगा। पच्चीसवां है, रिंग ऑफ द फायर अवस्थित है, तो रिंग ऑफ द फायर जो है प्रशांत महासागर में स्थित है। छब्बीसवां प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक लाग उत्पादक का जो राज्य है, तो इसका right answer option number D Jharkhand इसका राइट आंसर हो जाएगा। सत्ताईसवां प्रश्न है, माई नदी का किनारा कहलाता है, तो माई नदी का किनारा जो है कांटल कहलाता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 28 की बात करें, अधोलिखित राजस्थान के प्रमुख पशु मेलों और उनसे संबंधित स्थलों में से कौन सा युग्म जो है सुमेलित नहीं है? आपको बताना कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। तो जो अट्ठाईसवां प्रश्न है इसका right answer option number A हो जाएगा। बलदेव पशु मेला जो है नागौर में बढ़ता है, इसमें करौली दे रखा है तो ये गलत है। उनतीसवें प्रश्न की बात करें, विंध्य कगार भूमिया हिस्सा है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान पठार का। उसके बाद तीसरा जो प्रश्न है, दिसंबर 2020 तक राजस्थान की स्थापित विद्युत क्षमता है तो इसका right answer option number A हो जाएगा इक्कीस हज़ार आठ सौ छत्तीस मेगावाट। इकतीसवां प्रश्न है, पाशुपत नामक शैव संप्रदाय के प्रवर्तक थे, तो पाशुपत नामक शैव संप्रदाय के संप्रदाय जो है वो लकुलिश थे। बत्तीसवां जो प्रश्न है, भारत का कौन सा स्थल जुलाई 2021 में यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है, तो इसका right answer option number D Ramappa मंदिर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 33 की बात करें तो इसमें दे रखा है कि राव राय सिंह को राजपुताने का कर्ण किसने कहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुंशी देवी प्रसाद द्वारा। चौंतीसवें प्रश्न में देखा जाए तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भरतपुर रियासत में भरतपुर रियासत में ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट कौन था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मॉरिसन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। पैंतीसवां प्रश्न है, ब्राउन जलप्रपात कहाँ स्थित है, तो ब्राउन जलप्रपात जो है वो न्यूजीलैंड में स्थित है। छत्तीसवां प्रश्न की बात करें, हाल ही में जारी की गई UNESCO 2021 state of the education report के अनुसार संपूर्ण भारत के विद्यालयों में इंटरनेट की पहुंच है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस प्रतिशत। सैंतीसवां प्रश्न जो है, भारत के प्रथम मानवायुक्त महासागर मिशन का नाम क्या है, तो इसका right answer option number A Samudrayaan होगा। ए जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। थर्टी एट क्वेश्चन की बात करें तो इसमें दे रखा है कि कौन सा एक ऐसा मात्र महाद्वीप है जिसमें कर्क रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा गुजरती हैं, तो अफ्रीका महाद्वीप इसका राइट आंसर हो जाएगा। उनचालीसवां प्रश्न है, राज्य बजट भाषण 2021-22 में डीम्ड विश्वविद्यालय के रूप में Rajasthan institute of advance learning की स्थापना कहाँ करने की घोषणा की गई है, तो उनचालीसवां का सही आंसर हो जाएगा जयपुर। चालीसवां प्रश्न है, मांड प्राचीन नाम है, तो मांड जो है वो चालीसवें का राइट आंसर हो जाएगा जैसलमेर का जो है प्राचीन नाम है। अब दोस्तों आपके इकतालीस से जो है रीजनिंग के क्वेश्चन प्रारंभ हो गए हैं। इसमें दे रखा है कि कुछ मित्र एक बेंच पर बैठे हैं, ए बी के पास बैठा है और सी डी के पास है, डी ई के साथ नहीं बैठा है, ई के बेंच के बाएं तरफ के किनारे पर बैठा है और सी दाईं ओर से दूसरे स्थान पर बैठा है। ए बी के दाईं ओर हैं, ई के दाईं ओर हैं।
ए और सी सात बेटे हैं, ए बीच में बेटा है, तो इसका right answer option number B हो जाएगा, बी और सी। क्वेश्चन नंबर 42 की बात करें तो इसमें जो दे रखा है आपको एक निष्कर्ष कथन यानी निष, कथन निष्कर्ष दे रखा है। कथन दे रखा है कि कुछ मस्खरे पुरुष हैं, कोई भी पुरुष साइकिल नहीं है। निष्कर्ष है कि कोई भी मस्करा साइकिल नहीं है। दूसरा है कोई भी पुरुष मस्करा नहीं है। तीसरा है कुछ मस्करे साइकिल है, कुछ पुरुष मस्करे हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है केवल चार अनुसरण करता है, ये बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 53 में एक संख्या की श्रेणी दे रखी है, इसमें गलत पद आपको बताना है। तो इसका right answer option number B 202 जो है यहाँ पर गलत पद है। ऑप्शन नंबर बी यानी कि 202 जो है यहाँ पर गलत पद होगा। क्वेश्चन नंबर 43 में दे रखा है कि आपको यहाँ पर नीचे कुछ जो है सूचनाएं दे रखी है आपको, और सूचनाओं के आधार पर आपको सही निर्णय बताना है कि ए इंटू बी का अभिप्राय ए बी की माता है, ए माइनस बी का अभिप्राय जो है ए बी का भाई है, ए प्लस बी का अभिप्राय जो है ए बी की बहन है, ए भागित बी का अभिप्राय ए बी के पिता हैं, आर भागित एम माइनस के में के एम से किस प्रकार संबंधित हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, के एम की बहन अथवा भाई हैं। क्वेश्चन नंबर 45 में देखिए तो इसमें आपको काउंटिंग ऑफ फिगर यानी कि ट्रायंगल जो है इनकी काउंटिंग करनी है। तो पैंतालीसवें का जो राइट आंसर हो जाएगा सी यानी कि 16 जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 की बात की जाए तो इसमें आपको दे रखा है कि आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क दे रखा है, यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सी संख्या जो मिशन मिश्रित मिसिंग हुई है या लुप्त संख्या आपको बतानी है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर 125 जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन 47 नंबर की बात करें तो यहाँ पर कुछ अक्षर जो है अनुपस्थित हैं जिन्हें एक निश्चित नीचे एक विकल्प में क्रम से दिया गया है, सही विकल्प का चुनाव करिए। यह जो है रिपीटिंग सीरीज का क्वेश्चन है, W space Y Z W W X space Y Y space Z W W space X X X space Y Y space Z Z. तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा option number D X X Z W Y Z. Question number forty eight की बात करें, सभी सतहों की सभी भुजाओं पर दो सेंटीमीटर चौड़ी हरी पट्टी के साथ दस सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन को लाल रंग से रंगा गया है। इस घन को समान आकार के 125 छोटे घनों में काटा गया है। कम से कम एक रंगी हुई सतह वाले कितने घन हैं? तो 48 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 98 जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 49 की बात करें तो इसमें आपको एक निश्चित कूट भाषा में जो है डेन को तीन सौ सत्तावन लिखा जाता है, सन को चार सौ अट्ठावन, लोटस यानी कि बारह सौ अड़तालीस और लोन को तेरह सौ पैंतालीस, स्कॉटलैंड को एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ तो सी का कूट बराबर है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि छः जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन जो है पचासवां नंबर जो है, in a certain code language, एक निश्चित कोड भाषा में 123 का मतलब होता है हॉट फिल्टर्ड कॉपी, 356 का मतलब होता है वेरी हॉट डे और पाँच सौ नवासी का मतलब होता है डे एंड नाइट। कौन से अंक का अर्थ वेरी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी छः जो है उसका मतलब वेरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51 की बात करें तो इसमें जो क्वेश्चन दे रखा है कि किसी संख्या के पैंसठ प्रतिशत एवं उसी संख्या के पैंतीस प्रतिशत का अंतर जो है बाईस पॉइंट बीस है तो उस संख्या का पचास प्रतिशत है। ऑप्शन नंबर ए सैंतीस जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। बावन के वे की बात करें तो इसमें एक्स माइनस थ्री वाई का whole square, x plus three y का होल स्क्वायर का दोस्तों होल क्यूब के विस्तार में पदों की संख्या है। तो बावनवे का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सात, सात जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 53 की बात करें, एक थैले के अंदर जो है एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के दो अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में हैं। यदि इन सिक्कों का कुल मूल्य दो सौ अट्ठाईस रुपये है तो उस थैले में पचास पैसे के सिक्कों की संख्या है। तो तिरपनवा का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक सौ चौवालीस यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर चौपन जो है सीधी रेखाओं का युग्म x square minus four x y plus y square equal to zero, Rekha x plus y plus four root six equal to zero के साथ मिलकर एक त्रिभुज बनाते हैं जो, तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी समबाहु त्रिभुज बनाएंगे। पिचवनवा जो प्रश्न है समीकरण यहाँ पर दे रखी है, इसके मूलों का हरात्मक माध्य होगा, तो इसका right answer option number B हो जाएगा, चार यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 56 में दे रखा है कि दो पासे फेंकने पर दोनों के अंकों का योग सात या ग्यारह आने की प्रायिकता क्या होगी, तो ऑप्शन नंबर बी यानी दो बटा नौ जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 57 की बात करें तो 57 के अंदर दे रखा है कि 10 व्यक्तियों को चार कुर्सियों पर जो है कितने प्रकार से व्यवस्थित बैठाया जा सकता है, तो इसका right answer option number C पाँच हज़ार चालीस जो है यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 58 जो दे रखा है कि 8 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक धातु के गोले को पिघलाया जाता है और उससे पुनः 0.5 सेंटीमीटर त्रिज्या की गोलियां बनाई जाती हैं, इन गोलियों की संख्या है, तो अट्ठावन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी चार हज़ार छियानवे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 59 यानी उनसाठवें का जो है यदि बी प्लस सी बराबर b plus one upon c equal to एक है तथा a plus b one upon b equal to एक है तो ए बी सी का मान क्या होगा, तो इसका right answer option number C यानी माइनस एक होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी की बात की जाए तो यदि एक समषटभुज और एक समबाहु त्रिभुज का परिमाप समान है तो समषटभुज और समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात है, तो साठवें का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तीन अनुपात दो जो है यह राइट हो जाएगा। इकसठवां प्रश्न है राज्य के राज्यपालों की केंद्र द्वारा नियुक्ति के प्रावधान को लिया गया है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक कनाडा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू की बात करें तो इसमें दे रखा है कि राजस्थान स्थापना दिवस मनाया जाता है, तो राजस्थान स्थापना दिवस जो है तीस मार्च को मनाया जाता है।
क्वेश्चन नंबर 63 की बात करें तो राजस्थान में जिला आयोजना समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 25 सदस्य होते हैं। 64 नंबर क्वेश्चन है, अजमेर राजस्थान का छठा संभाग कब बना? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ सत्तासी को जो है अजमेर राजस्थान का छठा संभाग बना। पैंसठवां प्रश्न है, राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष के पद पर कौन आसीन नहीं रहा? तो इनमें से दोस्तों कौन राज्य महिला आयोग के पद पर आसीन नहीं रहा? तो option number D Girija Vyas यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 66, जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका right answer option number C जिला कलेक्टर होता है। क्वेश्चन नंबर 67 की बात करें तो इसमें दो आपको मैच करवाने हैं, यहाँ पर आपको सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखी है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर जो है ये 67 क्वेश्चन है, तो 67 का जो है वो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ए का दूसरा हो जाएगा, ए का दूसरा मतलब मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट जो है वो 1919 की मानी जाती है और मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट जो है वो 1928 की है और जे पी वी पी समिति जो है उसकी रिपोर्ट 1948 की है और मार्ले मिंटो सुधार जो है वो 1909 का है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ए ऑप्शन यहाँ पर जो है राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 68 की बात की जाए तो क्वेश्चन नंबर 68 के अंदर इसमें दे रखा है कि निम्न में से कौन सा कथन जो है गलत है। आपको चार कथन दे रखे हैं, इनमें से बताना है कि कौन सा गलत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा की जाती है। ए ऑप्शन जो है यहाँ पर गलत आंसर है। क्वेश्चन नंबर 69 की बात करें, राजस्थान विधानसभा में कितने पद अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षित हैं? तो 69 का जो है राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चौबीस जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 70 की बात करें, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राजस्थान में मुख्यमंत्री की नियुक्ति होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ। एक सौ चौंसठ जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 71 की बात करें, निम्न में से कौन सी इंटरनेट सेवा आपके ऑफिस के कंप्यूटर को घर से एक्सेस अधिकम करने के लिए उपयुक्त हैं? तो 70 का जो राइट आंसर हो जाएगा option number B, F T P. F T P जो है यहाँ पर जो है दोस्तों यहाँ पर जो है टेल नेट जो है बिल्कुल राइट आंसर है। 71 का जो है ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर ए, ए आपको ध्यान रखना है, टेल नेट जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 72 की बात करें तो इसमें दे रखा है कि निम्न में से कौन सा मुख्य मेमोरी में प्रयोग में आता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि डी रैम जो है मुख्य मेमोरी में काम आता है। क्वेश्चन नंबर 73 की बात करें तो यहाँ पर जो है कंप्यूटर की पीढ़ियों के संदर्भ में स्तंभ दे रखे हैं आपको, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक का सी ट्रांजिशन जो है दूसरी पीढ़ी हो जाएगा। वी एल एस आई यानी वेरी लार्ज आई सी सर्किट जो है वो आपके चौथी पीढ़ी में हो जाएगा। मशीन लैंग्वेज की बात करें तो ये पहली पीढ़ी में थी और परम जो है सुपर कंप्यूटर की बात आती है तो ये पांचवी पीढ़ी में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। Question number seventy four, seventy four में दे रखा है कि किसके लिए इंटरप्रेटर जो है ट्रांसलेटर की तरह प्रयोग में लाया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B high level language के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है 75 नंबर, एम एस पावर पॉइंट में स्लाइड शो को शुरुआत से चलाने के लिए प्रयुक्त की जाने वाली कुंजी है, तो इसका right answer option number D F five हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 76 जो है टेलीफोन और रिले लाइट बल्ब्स और बैटरीज का प्रयोग करते हुए विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कैलकुलेटर किसने बनाया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A George Stibitz जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। जॉर्ज स्टीबिट्स आपको याद रखना है, बिल्कुल ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 77 इसमें दे रखा है कि एक एम एस वर्ड जो है 2019 की इसमें बात की गई है, उसके कथन दे रखे हैं कि कंट्रोल प्लस एन दबाकर आप एक नया डॉक्यूमेंट्स बना सकते हैं। दूसरा दे रखा है कि टेम्पलेट्स वेब फॉर्मेट देती है जो एक डॉक्यूमेंट्स को उसका स्वरूप प्रदान करती हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फर्स्ट और सेकंड जो है दोनों सत्य हैं, ये आपको ध्यान रखना है, दोनों ही जो है यहाँ पर सत्य हैं। क्वेश्चन नंबर 78 जो दे रखा है कि एम एस एक्सेल में निम्न क्रियाओं की क्रमित श्रृंखला पर विचार करें। यहाँ पर आपको जो है क्रियाएं दे रखी है तीन, एक सेल की रेंज दे रखी है, कीबोर्ड पर सौ दबाए और कंट्रोल प्लस इंटर दबाए, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 78 का ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सेल रेंज ए से ई टेन का चयन करें। ये जो है ये दोस्तों इसमें रेंज की प्रत्येक सेल में 100 प्रविष्ट हुआ है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। ए ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। रेंज की प्रत्येक सेल में जो है 100 प्रविष्ट हुआ, ये बात आपको ध्यान रखनी है। क्वेश्चन नंबर 79 की बात की जाए तो 79 में आपको दे रखा है कि आई ट्रिपल ई तेरह सौ चौरानवे है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो है एक प्रकार का फायर वायर है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 80 में दे रखा है कि निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B bar code एक विशेष स्याही के प्रयोग से छापे जाते हैं जिसमें आयरन ऑक्साइड होता है, तो ये जो है ये गलत है, आपको ध्यान रखना, बी जो है यहाँ पर गलत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 81 की बात करें तो अब जो क्वेश्चन है दोस्तों इंग्लिश के हैं, इंग्लिश के क्वेश्चन के हम यहाँ पर आपको डायरेक्ट आंसर बता रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ इडियम्स का क्वेश्चन है और मैच करवाना आपको, तो इसका right answer option number C जो है राइट आंसर हो जाएगा। आप यहाँ पर मैच करवा के देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 82 के अंदर दोस्तों feeling under the weather means आपको करेक्ट इडियम्स बताना है, तो इसका right answer option number C हो जाएगा।
टू फील इल जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। 83 की बात करें तो 83 के अंदर A answer A do away with जो है राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 84 की बात करें तो यहाँ आपको मैच करवाना है कॉलम और सिनोनिमस जो है यहाँ पर दे रखे हैं, तो ए ऑप्शन यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद 85 के अंदर दोस्तों यहाँ पर जो है आपको एक सेंटेंस दे रखा है और आपको बताना है कि जो अंडरलाइंस वर्ड है उसके बारे में बताना है। 85 का जो राइट आंसर हो जाएगा A the whole class of lion की यहाँ पर बात की गई, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। 86 में जो है सेंटेंस दे रखा है आपको फील और दो करेक्ट वर्ब की फॉर्म जो है फील करनी है, तो यहाँ पर ए बिलीव और बिलीव जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। 87 की बात करें तो इसमें आपको जो है पैसिव वॉइस का जो है चेंज करना है, तो 87 का आंसर बी जो है there is no change to be made against him जो है राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 88 के अंदर दोस्तों आपको इनडायरेक्ट स्पीच का जो है चेंज करना है, तो इसका right answer option number B I asked him if he knew when she would go home जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 89 के अंदर आपको प्रीपोजिशन फिल करना है, तो डी यानी ऑन प्रीपोजिशन जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 90 के अंदर जो है आपको करेक्ट वर्ब की फॉर्म भरनी है, तो 90 का जो राइट आंसर हो जाएगा बी यानी हायर देन जो है यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 91 से 100 तक हिंदी के क्वेश्चन हैं, तो 91 में दे रखा है कि किस विकल्प में तत्सम शब्द प्रयुक्त हुए हैं, तो 91 का आंसर हो जाएगा ए वतस और उलूक। 92 संधि की दृष्टि से असुमेलित विकल्प का चयन कीजिए, तो 92 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वधु प्लस इच्छा वधवी इच्छा जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। 93 की बात करें तो मुहावरे दे रखे हैं आपको, तो कौन सा मुहावरा जहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, तो डी फर्स्ट का ग यानी सिर पर भूत सवार होना यानी धुन लग जाना, और उसके बाद दूसरे का है क यानी दाल भात में मुसलचंद तो बिना मतलब दखल देना। तीसरा है गुलर का फूल होना यानी जो है इसका घ आंसर है कम दिखना, और ताड़ का वृक्ष यानी किसी के काम न आने वाला, तो डी ऑप्शन यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 94 है अंधकारी अंधकारी उक्त शब्द युग्म का सही अर्थ चुनिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी महादेव और एक राग विशेष। पिचानवे प्रश्न है किस विकल्प में सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची हैं, तो इसका right answer option number C Dhananjay Parth Kaunteya और गुड़ाकेश जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 96 असंगत विकल्प का चयन कीजिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जिसने ऋण चुका दिया है उत्तम मरण जो है ये इसका गलत होगा। उसके बाद किस विकल्प में विलोम युग्म है, तो इसका right answer option number D मौलिक और अनुदित जो है राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 98 निम्न में से किस विकल्प के सभी शब्द शुद्ध हैं, तो इसका right answer option number B हो जाएगा चंद्रमौली समाविष्ट और मुनिजन।
क्वेश्चन नंबर 99, निम्न में से किस विकल्प के सभी शब्द मूलतः द्विगु समास के उदाहरण हैं? तो इसका right answer option number D सप्ताह शताब्दी जो है इसके राइट आंसर होंगे। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड और लास्ट क्वेश्चन है, उपसर्ग से निर्मित शब्दों के संदर्भ में कौन सा विकल्प संगत है? तो डी ऑप्शन यहाँ पर राइट होगा, सु का स्वल्प हो जाएगा और सौहार्द और सुषुप्त जो है यहाँ पर तीनों में सु उपसर्ग आ रहा है, ये जो है दोस्तों बिल्कुल संगत विकल्प है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आपके सत्ताईस तारीख सत्ताईस बारह दो हज़ार इक्कीस का इवनिंग यानी कि सेकंड शिफ्ट का पेपर। और दोस्तों और अधिक आप अगर पेपर देख पेपर का जो सॉल्यूशन है वो देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है gram sevak2021 pre exam का जो है playlist दे रखा है, आप वहां से जाके बाकी के वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों ये जो आंसर है वो RSMSSB के द्वारा जो ऑफिशियल आंसर की जो है जारी की गई है उसी के द्वारा आपको इन आंसर को बताया गया है। और दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।